पूर्व मुख्यमंत्री बेअंत सिंह के कत्ल के दोषी पाए गए बलवंत सिंह राजोआना को फांसी की सज़ा सुनाई गई। इसी पर पूरे विषय पे हम बात करेंगे। दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के अध्यक्ष हैं परमजीत सिंह SARNA, उनसे बात करते हैं कि वो क्या कहना चाहते हैं। सबसे पहले GNN news channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जिस तरह से बलवंत सिंह राजोआना को फांसी की सज़ा सुनाई गई, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
अ, मैं समझता हूँ कि चाहे उसने अपील तो नहीं की है, पर फिर भी कानूनी तौर पे तो मैं नहीं कह सकता हूँ, पर अगर उसके बाकी के साथियों की उम्र कैद दी गई है तो उसको भी जो जुडिशरी है, जज साहबान को चाहिए था कि जब उसके बाकी के साथियों को उम्र कैद में तब्दील किया गया तो उसको भी उम्र कैद में तब्दील कर दिया जाना चाहिए और इस फैसले को रोकना चाहिए था। चाहे जुडिशरी में हस्तक्षेप होता तो नहीं है, पर कई सेंसिटिव मामले के ऊपर सरकार की राय भी ली जाती है।
आप बताइए SARNA, जिस तरह से दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की आज मीटिंग भी हुई, उसमें क्या-क्या आपकी तरफ से ये निर्णय लिए गए हैं इस, इस पूरे मुद्दे को लेकर?
देखिए, हमने पांच निर्णय मुख्य तौर पे लिए गए हैं। पहला निर्णय ये लिया गया कि अकाल तख्त साहब के जत्थेदार साहबान को आदेश देना चाहिए पंजाब के मुख्यमंत्री सरदार प्रकाश सिंह बादल को और अकाली दल बादल के जो प्रधान है, जो डिप्टी मुख्यमंत्री है, कि वो अपनी सरकार में जो पंजाब असम्बली का सेशन हो रहा है उसमें मता लाएं कि ये जो फांसी है ये नहीं दी जानी चाहिए और अगले दस साल तक ये वहाँ मता पास कर देना चाहिए उनको। और दूसरी जो बात है कि हमने ये भी सुझाव दिया है कि अकाल तख्त साहब के जत्थेदार अपना जो दफ्तर है, ऑफिस है, वो अगले पाँच छः दिनों के लिए पटियाले में तब्दील कर ले। पटियाले में जो भी सिख शख्सियतें हैं उनके वहाँ बैठ के सुझाव लिए जाए, किस तरह भाई राजोआना की जो फांसी की सज़ा को टाला जा सकता है, रुकवाया जा सकता है। और दूसरा, पंथ को आदेश करें, समूचे पंथ को, कि उनतीस को से आप समूचा खालसा पंथ पटियाले में इकट्ठा हो। वहाँ हज़ारों लाखों की तादाद में जब से इकट्ठे होंगे तो उसके साथ उनकी जो बात होगी उससे सरकार भी, जुडिशरी भी फैसला दूसरा लेने में की तरफ जाएगी।
SARNA, जिस तरह से आपको नहीं लगता कि पंजाब के मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल और अवतार सिंह मक्कड़ जो हैं अभी गृह मंत्री और प्रधानमंत्री से भी मिले थे, उनको इन सब चीज़ों के लिए उनको चाहिए था कि हस्तक्षेप करने की भी मांग करते इस पूरे मुद्दे को लेकर?
जो जी, लॉ एंड ऑर्डर का मसला चाहे स्टेट गवर्नमेंट का है, पर पंजाब एक सेंसिटिव सूबा है, बॉर्डर सूबा है। इस मसले के बारे में प्रधानमंत्री से अगर वो मिल रहे हैं, होम मिनिस्टर से मिल रहे हैं, तो वो हर हालत में उनको बात करनी चाहिए थी।
SARNA जी, आखिरी सवाल, आप चाहते हैं कि जो बेअंत सिंह की फैमिली है वो इस पूरे मुद्दे पर आगे आना चाहिए और जो फांसी की सज़ा दी जा रही है रज्जोआना को, उसको टालने के लिए पूरा सहयोग करना चाहिए?
देखो जी, मेरे ख्याल में मैंने सबसे पहले उनको टेलीफोन किया था और टेलीफोन के ऊपर उनके विचार जो थे मुझे अच्छे लगे हैं। मैं तो ये समझता हूँ कि उनकी नेता सोनिया गांधी है। अगर सोनिया गांधी का परिवार राजीव गांधी के हत्यारों को फांसी की सजा के लिए कह सकते हैं अभी इनको ना दी जाए, तो अपने लीडर के नक्शे कदम पर चलते हुए उनको भी अपने परिवार के मुखी का जो कत्ल हुआ है उसके अगर उन्होंने किया है तो उसकी फांसी रुकवाने में पहल करनी चाहिए।
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के अध्यक्ष परमजीत सिंह SARNA. इनका कहना था कि जो बेअंत सिंह की फैमिली उनको भी पूरा सहयोग करना चाहिए ताकि जो बलवंत सिंह राजोआना की फांसी की सजा को टाल दिया जाए। कैमरामैन सुशील बैल के साथ MANJIT Kaur, GNN news, Delhi.